दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे लोकल Garden यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको सेब के पौधे उगा करके दिखाएँगे कि कैसे दोस्तों आप अपने घर पर सेब के पौधे जो है ग्रो कर सकते हैं, उगा सकते हैं। तो दोस्तों आप हमारे हाथ में देख सकते हैं ये सेब का बीज है कि जिसके अंदर से बहुत ही अच्छा एक हमारा जो बीज है वो अंकुरित हो गया है। तो दोस्तों आज हम आपको बीज लगा के भी दिखाएँगे और उगा के भी दिखाएँगे। और दोस्तों अगर आप गर्मियों में उगाना चाहते हैं या फिर आप सर्दियों में सेब का पौधा उगाना चाहते हैं तो दोस्तों हम आपको दोनों ही जो है तरीके बताने वाले हैं। दोस्तों कुछ दिन पहले हमने आपको दिखाया था कि आप जो है बादाम का पौधा भी अपने घर पर बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों उस वीडियो का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो दोस्तों हमें जो है सेब का पौधा उगाने के लिए कोई अलग से जो है सेब के बीज बाज़ार से नहीं लेने पड़ते हैं। हम जो घर में खाने के लिए बाज़ार से सेब खरीदते हैं दोस्तों, उसके अंदर से जो बीज निकलते हैं हम उन्हीं की सहायता से जो है सेब का पौधा अपने घर पर बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों हमने कुछ इस प्रकार से पहले एक सेब को कट कर लिया था और उसके अंदर से जो है हमने इन बीजों को निकाल लिया था। दोस्तों अब जो है हमें इन बीजों को उगाने के लिए एक रात के लिए जो है पानी में भिगो करके रख देना है। चाहे आप गर्मियों में इसको ग्रो कर रहे हैं या फिर आप इसको सर्दियों में ग्रो कर रहे हैं, दोस्तों आपको इसको जो है एक रात के लिए पानी में भिगो करके ही रखना है। तो दोस्तों इस प्रकार से भिगो के रखने से क्या होगा कि हमारा जो बीज है वो बहुत ही जल्दी अंकुरित हो जाएगा और हमें जो है अच्छे से जो है हमारे बीज ग्रो हो जाएंगे। दोस्तों जब एक रात के बाद आप बीजों को इस प्रकार से जो है देखेंगे तो वो उनमें जो है थोड़ा सा बीज हमारे फूल जाएंगे और उनमें अच्छे से जो है ग्रो होने के लिए अब बिल्कुल ही तैयार हैं। दोस्तों अब हम इनको एक टिश्यू पेपर की मदद से जो है इनको ग्रो करेंगे। तो दोस्तों अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप एक कोरे कागज़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हम जो है टिश्यू पेपर को फोल्ड कर लेंगे और दोस्तों अब जो है हमारे सेब के बीज हैं हम इनको इसके ऊपर इस प्रकार से रख देंगे। और दोस्तों आप इनको थोड़ा सा दूर दूर ही रखें, एकदम से करीब इकट्ठे ही इनको ना रखें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इस प्रकार से जो है इन बीजों को अब अलग अलग कर लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप टिश्यू पेपर या फिर कोरे कागज़ की मदद से आप जो है इनको उगा सकते हैं। और दोस्तों हमें जो है इनके अंदर अच्छी खासी नमी बना करके रखनी पड़ेगी। तो दोस्तों हम हम इसके ऊपर जो है अब पानी इस प्रकार से छिड़क देंगे ताकि जो है टिश्यू पेपर काफ़ी सारा पानी अपने अंदर एडजस्ट कर लेता है। और दोस्तों इसी वजह से जो है हमारे बीजों के अंदर नमी बनी रहेगी और दोस्तों हमारे जो बीज हैं वो ग्रो हो जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने पहले नीचे टिश्यू पेपर रखा और उसके बाद बीच में हमारे सेब के बीज रखे और दोस्तों फिर से ऊपर जो है टिश्यू पेपर रख दिया। और दोस्तों अब जो है हम इसको भी इस प्रकार से गीला अच्छे से कर देंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं कि इसके अंदर से जो सेब के बीज हैं वो बिल्कुल दिख रहे हैं। चार बीज हमने इसके अंदर लगाए हैं। तो दोस्तों अब जो है हम इसको इस प्रकार से फिर से फोल्ड कर देंगे ताकि इसके ऊपर एक अच्छी खासी मोटी एक लेयर बन जाए और हमारे जो बीज हैं वो अच्छे से अंकुरित हो पाएँ। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है हम इसको एकदम सही तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे। और दोस्तों अब जो है हम इसको एक पारदर्शी पोलोथीन के अंदर रखेंगे, यानी कि उसके अंदर से आपको दिखना चाहिए। दोस्तों आप किसी रंगीन पोलोथीन का इस्तेमाल ना करें तो बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों आप जो है इसके लिए वाइट पोलोथीन का ही इस्तेमाल करें। और दोस्तों आप इस तरीके से जो है इसको एयर टाइट कर दें। दोस्तों ऐसा पॉलीथीन लेने का हमें ये फ़ायदा होगा कि जब हमारे बीज अंकुरित हो जाते हैं तो हमें इसे खोलने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और दोस्तों हम बाहर से ही देख सकते हैं कि हमारे जो बीज हैं वो ग्रो हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं। दोस्तों हम जो है अब इसको रबर की मदद से इसको एयर टाइट कर देंगे। और दोस्तों आप इसको रस्सी की मदद से ही बाँध सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसको सर्दियों में उगाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे ही बीजों को एक रात के लिए पानी में भिगोकर और उसको टिश्यू पेपर में रख के और उसको अच्छे से गीला करके आप ऐसे ही कहीं पे भी कमरे पे किसी स्लैब पे रख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसको गर्मियों में ग्रो कर रहे हैं तो आपको इसको फ्रिज के अंदर इस पॉलीथीन को रखना पड़ेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आपको 25 से 30 दिन बाद जो है आपके बीज अच्छे से अंकुरित हो जाते हैं, क्योंकि सेब का बीज है जो बादाम से भी ज़्यादा टाइम लेता है ग्रो होने में और बीज छोटा होता है, लेकिन फिर भी दोस्तों काफ़ी समय हमारा ये ले लेता है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो है कुछ दिन पहले इन बीजों को रखा था। 25 से 30 दिन के बाद आपको पॉलीथीन के बाहर से ही पता चल जाएगा, आपको उसको खोल के देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको इसका अंकुर जो है ऐसे ही वीडियो में दिखाई पड़ रहा होगा। दोस्तों अब जो है हम इसको बिल्कुल सावधानी से ही इसको खोलेंगे, क्योंकि अभी जो अंकुर इसके अंदर से निकला है वो काफ़ी सॉफ्ट है और दोस्तों टूट भी सकता है। दोस्तों अब जो है हम हमारे दूसरे बीज को भी इसी प्रकार से बहुत ही सावधानी से निकाल लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं। दोस्तों अब जो है हमारे लोकल एरिया में यानी कि गर्म इलाकों में भी जो है सेब लगने लगे हैं और दोस्तों काफ़ी नई नई वैरायटियाँ हैं जो गर्म मौसम के लिए आ गई हैं। दोस्तों उसमें से एक वैरायटी का नाम है हरमन 99। तो दोस्तों वो सेब का पौधा अगर आप अपने garden में लगाते हैं तो वो बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म इलाके में दोस्तों वो जो है हमें अच्छे फल देता है। तो दोस्तों आप वो पौधा भी अपने garden में ज़रूर लगाएँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ये दूसरा बीज है और इसकी जो जड़ें हैं दोस्तों काफ़ी अंदर तक चली गई हैं और हमें इसे बिल्कुल सावधानी पूर्वक ही निकालना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो है इसको इस प्रकार से कुछ निकाल लेंगे। इसकी जड़ें काफ़ी अंदर तक चली गई हैं। ये सबसे ज़्यादा अंकुरित हमारा जो बीज है वो हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे दो बीज हमने निकाल लिए हैं और अब बारी है दोस्तों तीसरा बीज निकालने की। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें भी जो है काफ़ी अच्छा अंकुरित हमारा बीज जो है हो गया है। तो देखिए दोस्तों हमें इसको ज़्यादा दोस्तों अंकुरित नहीं होने देना है। कई बार क्या होता है कि हम रख करके इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, हमारे जो पौधे हैं वो अंदर ही अंदर ग्रो होने के बाद अंदर ही सूख जाते हैं। तो दोस्तों हमें इतना ग्रो होने के बाद तो बीज को जो है लगा ही देना चाहिए। दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा जो है हमारे सेब के बीजों ने अंकुरित लिया है। तो दोस्तों अब बारी है इनको ज़मीन में लगाने की। दोस्तों हमें जो है इसके लिए मिट्टी में कोई खाद पानी नहीं डालना है, हमें बस इसके अंदर जो है सिंपल साधारण मिट्टी और गोबर की खाद ही डालनी है। मिट्टी आपकी रेतली हो या फिर हार्ड मिट्टी हो, किसी भी मिट्टी में आप इसको लगा सकते हैं और दोस्तों आपका जो पौधा है वो बहुत ही आसानी से ग्रो होगा। दोस्तों हम जो है पहले कोई भी पौधा जो है एक डिस्पोजल गिलास में हम उसको ग्रो करते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा स्पेस नहीं लेता है garden में। और हम जो है अंकुरित होने के बाद अच्छे से जब पौधा दो तीन पत्ते अपने निकाल लेता है उसके बाद ही हम इसको दूसरे गमले में शिफ्ट करते हैं। तो दोस्तों इसलिए जो है हम garden में स्पेस कम होने की वजह से हम इसको पहले डिस्पोजल गिलास में ही इसको अंकुरित करेंगे और दोस्तों ग्रो करेंगे और बाद में जो है इसको हम किसी बड़े पॉट में लगा देंगे जब हमारा पौधा अच्छे से ग्रो करने लगेगा। तो दोस्तों लगाने की विधि बिल्कुल ही सिंपल है। हमने पहले अपनी उंगली से इसमें के अंदर एक खड्डा बना लिया और दोस्तों उसके बाद जो है हम इसको अंकुर जो हमारा है दोस्तों जो नया फुटाव आया है उसको नीचे की तरफ और जो हमारा सेब का बीज है वो ऊपर की तरफ रहना चाहिए। और दोस्तों हमें इसके ऊपर ज़्यादा मिट्टी नहीं डालनी है, बस इतनी ही डालनी है कि ऊपर से जो हमारा सेब का बीज है वो कवर हो जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो है इसको बिल्कुल इस प्रकार से रखेंगे, बिल्कुल सेंटर में। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि बीज ऊपर है और जो इसकी जड़ें हैं वो नीचे हैं और इस प्रकार से हम इस मिट्टी को इसके ऊपर लगा देंगे। और दोस्तों आप जब भी ऐसे डिस्पोजल गिलास का या फिर किसी थैली का इस्तेमाल करते हैं बीज ग्रो करने के लिए, आप उसको नीचे से पानी निकलने के लिए दोस्तों उसके अंदर छेद ज़रूर कर लें। दोस्तों ओवर वाटरिंग की वजह से भी हमारे पौधे मर जाते हैं। दोस्तों हमने पहले जो है इन डिस्पोजल गिलासों के नीचे अच्छे से छेद कर रखे हैं ताकि जब हम इसके अंदर पानी दें तो वो एकदम से नीचे निकल जाए। और दोस्तों जितनी पौधे को ज़रूरत है मिट्टी अपने आप ही उस पानी को अपने अंदर रख लेगी और दोस्तों बाकी जो वेस्टेज पानी है वो अपने आप ही नीचे निकल जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने थोड़ी थोड़ी मिट्टी सी जो है इसके ऊपर इस प्रकार से डाल दी है ताकि बीज को एकदम से हवा ना लगे और हमारा बीज ख़राब ना हो और पौधा बहुत ही आसानी से जो है इसके अंदर से मिट्टी के अंदर से निकल जाए। तो दोस्तों अब जो है हम इसके अंदर हल्का हल्का पानी दे देंगे। दोस्तों पानी देना बहुत ही ज़रूरी है। आप कोई भी पौधा लगा रहे हैं या फिर कोई बीज लगा रहे हैं तो उसके बाद पानी देना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने कुछ इस प्रकार से हमारे पौधे लगा दिए हैं। और दोस्तों आने वाले समय में हम इसकी आपको अपडेट भी देंगे कि इनकी क्या अपडेट रही और कितने तीन पौधों में से हमारे कितने पौधे चले हैं और दोस्तों कौन सा पौधा नहीं चला है। तो दोस्तों आप भी ऐसे ही अपने garden में सेब के पौधे ग्रो कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।